नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मैट्रिक इंटर परीक्षा के मॉडल प्रश्न पत्र जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक की मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा के मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिए गए हैं। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने सेकेंड टर्म की परीक्षाओं के लिए प्रत्येक विषय में पाँच पाँच मॉडल प्रश्न पत्र तैयार कर शनिवार को जैक एवं सभी जिलों को भेज दिए हैं। छात्र इन मॉडल प्रश्न पत्रों को जैक की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। जेसीईआरटी ने मॉडल प्रश्न पत्रों को सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को भी भेजकर परीक्षार्थियों को संबंधित स्कूलों के माध्यम से उपलब्ध कराने को कहा। प्रथम टर्म की परीक्षा के मॉडल प्रश्न पत्र पूर्व में ही जारी कर दिए जा चुके हैं। मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा मार्च के अंतिम सप्ताह में होनी है, जिसमें दोनों टर्म की परीक्षाएं एक साथ ली जाएगी। Jharkhand में 16 फरवरी को बारिश। राजधानी Ranchi समेत राज्य के बोकारो, गढ़वा, पलामू, देवघर, धनबाद, dumka आदि जिलों में 16 फरवरी को फिर बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र Ranchi ने इसको लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। इसके तहत 16 फरवरी को राज्य के उत्तरी और मध्य भागों में वज्रपात के साथ बारिश की संभावना जताई गई है। राजधानी सहित राज्य भर में बीते 24 घंटे में मौसम शुष्क रहा। सबसे अधिक तापमान चाईबासा का 28.8 डिग्री रहा। वहीं सबसे कम न्यूनतम तापमान 6.4 डिग्री सेल्सियस गढ़वा का रहा। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो से तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। मैट्रिक इंटर के दोनों टर्म की परीक्षाओं में 40-40 अंकों के पूछे जाएंगे प्रश्न। जैक की मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की दोनों टर्म की परीक्षाओं में प्रत्येक विषय में 40-40 अंकों के प्रश्न पत्र पूछे जाएंगे। पहले टर्म की परीक्षा में संशोधित सिलेबस के आधे भाग से प्रश्न पूछे जाएंगे, जबकि शेष आधे भाग से सिलेबस से दूसरे टर्म की परीक्षा के लिए प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक विषय में पहले टर्म का वेटेज 40 अंक एवं प्रायोगिक परीक्षा या आंतरिक मूल्यांकन का वेटेज 10 अंक का होगा। इसी तरह दूसरे टर्म का भी वेटेज 40 अंक तथा प्रायोगिक परीक्षा या आंतरिक मूल्यांकन का वेटेज 10 अंक का होगा। इस तरह प्रत्येक विषय का पूर्णांक सौ सौ अंकों का होगा। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान संघर्ष समिति Jharkhand की बाइक रैली आज। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान संघर्ष समिति Jharkhand की बाइक रैली रविवार को दिन के 11 बजे से निकाली जाएगी। बाइक रैली अनगढ़ा से टाटी सिलवे तक जाएगी। आयोजक आतिश कुमार महतो ने बताया कि तीन दिनी आंदोलन के पहले दिन बाइक रैली, सोमवार को मशाल जुलूस, वहीं सीएम hemant Soren का पुतला दहन और मंगलवार को मानव श्रृंखला विरोध मार्च निकाला जाएगा। Jharkhand में भाषाई अतिक्रमण एवं उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर आंदोलन किया जा रहा है।
Jharkhand का तृतीय अनुपूरक बजट 28 फरवरी को। Jharkhand का बजट सत्र 25 फरवरी से शुरू हो रहा है। 3 मार्च को बजट पेश होगा। इस बजट सत्र में वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट के अलावा इस वित्तीय वर्ष में 2021-22 के लिए तृतीय अनुपूरक बजट भी लाया जाएगा। वित्त सचिव अजय कुमार सिंह ने सभी जिलों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव सभी विभागाध्यक्षों को पत्र लिखा है और तृतीय अनुपूरक व्यय विवरणी 2021-22 के लिए प्रस्ताव उपलब्ध कराने को कहा। Jharkhand विधानसभा में 28 फरवरी को तृतीय अनुपूरक व्यय विवरणी प्रस्तुत किया जाएगा। ऐसे में वित्त विभाग ने 12 फरवरी तक प्रस्ताव देने को कहा है। लोहरदगा में फिर से लैंडलाइंस ब्लास्ट, जवान घायल। लोहरदगा जिले के सुदूरवर्ती जंगल में शनिवार को एक बार फिर लैंडलाइंस विस्फोट हुआ है, जिसकी चपेट में आने से सीआरपीएफ कोबरा बटालियन 209 का जवान गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल जवान को भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर से तत्काल इलाज के लिए Ranchi के मेडिका भेजा गया है। यह घटना शनिवार लगभग तीन बजे शाम की बताई जा रही है। मालूम हो 24 घंटे के भीतर लैंडमाइंस विस्फोट की चपेट में आने से सीआरपीएफ का यह तीसरा जवान घायल हुआ है। Jharkhand में स्वास्थ्य क्षेत्र में अधिक से अधिक निवेश पर सरकार का जोर। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि राज्य में स्वास्थ्य के क्षेत्र में अधिक से अधिक निवेश हो, इसके लिए सरकार लगातार प्रयासरत है। लोगों को अपने ही राज्य में अच्छी चिकित्सा सुविधा मिले, यह सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। इसे लेकर स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार और इसे बेहतर बनाने पर भी लगातार काम हो रहा है। मुख्यमंत्री ने ये बातें शनिवार को अपने आवास से Ranchi के सेटेविटा अस्पताल की कार्डियक यूनिट में कैथ लैब का ऑनलाइन शुभारंभ के अवसर पर कही। Jharkhand को दिए पचास हजार बैलेट बॉक्स यूपी ने मांगा वापस। उत्तर प्रदेश सरकार ने Jharkhand को दिए बैलेट बॉक्स को वापस मांगा है। पंचायत चुनाव के मद्देनजर गत वर्ष सितंबर अक्टूबर महीने में पंचायती राज विभाग ने उत्तर प्रदेश सरकार से पचास हजार बैलेट बॉक्स उधार लिया था, लेकिन बैलेट बॉक्स लेने के छह माह बाद भी Jharkhand में पंचायत चुनाव नहीं होता देख उत्तर प्रदेश सरकार अब बैलेट वापस मांग रही है। मालूम हो कि राज्य निर्वाचन आयोग ने गत वर्ष अक्टूबर माह में पंचायत चुनाव कराने से संबंधित प्रस्ताव तैयार किया था। हालांकि पहले तकनीकी कारणों और बाद में कोरोना की तीसरी लहर के कारण अब तक पंचायत चुनाव नहीं कराया जा सका। राज्य निर्वाचन आयोग ने प्रत्येक 500 व्यक्ति पर मतदाता केंद्र का निर्धारित किया है। पंचायत चुनाव में लगभग एक लाख बैलेट बॉक्स का उपयोग किया जाएगा। Jharkhand में तीन हजार बीआरपी सीआरपी की समस्या होगी दूर। राज्य सरकार ने अब Jharkhand में कार्यरत तीन हजार बीआरपी सीआरपी की भी समस्या दूर करने की कार्रवाई शुरू कर दी है। राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि अन्य राज्यों की तरह Jharkhand में कार्यरत बीआरपी सीआरपी को भी सेवा शर्त सहित वेतन और अन्य सुविधाएं मिलेंगी। उन्होंने शुक्रवार को राज्य परियोजना निदेशक को अन्य राज्यों का विस्तृत अध्ययन कर संचिका प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। शिक्षा मंत्री ने बीआरपी सीआरपी की मांगों को लेकर परियोजना के अधिकारियों व महासंघ के सदस्यों के साथ समीक्षा बैठक की।
Jharkhand में कोरोना के 206 नए केस मिले हैं, जबकि 326 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या उन्नीस सौ इकहत्तर है। भारत में अट्ठाईस हज़ार चौरानवे नए केस मिले हैं, जबकि सतहत्तर हज़ार सात सौ तेरह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच लाख संतावन हज़ार एक सौ चौदह है।